Sony Meals में आपका स्वागत है। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है ओल के सब्जी। ओल का सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले ओल को छील लेना है और जो साइज़ आपको पसंद है उसे बड़ा छोटा आप काट सकते हैं। सारे ओल को काट कर और इसे धो लिए हैं और इसे कुकर में डाल देंगे। एक गिलास पानी डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पर दो सीटी लगाएँगे और इसे उबाल लेंगे। अब मसाले के लिए लहसुन जो गोटा लिए थे उसे छील कर और धोकर डाल देंगे। जटपंसी जिसे पत्थर के फूल भी बोलते हैं उसे थोड़ा सा और आधा इंच लगभग आधी डालकर और इसे पेस्ट बना लेंगे। अब कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब इसमें सरसों तेल डाल देंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो जीरा, तेज़पत्ता और मेथी और सूखी लाल मिर्च डालकर और उसे चटका लेंगे। जब चटक जाएगा तब इसमें प्याज डालेंगे। अब चटक गया है, अब प्याज डाल देंगे। मैंने इस जगह प्याज दो लिए हैं और उसे पतले साइज़ में काट लिए हैं, उसे चला लेंगे और प्याज को मीडियम फ्लेम पर भूंज लेंगे। प्याज को जब तक कलर चेंज ना हो जाता है तब तक प्याज को मीडियम फ्लेम पर भूंज लेना है। अब इसमें आधा चम्मच से भी कम हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, काली मिर्च आधा चम्मच से भी कम और तीखी लाल मिर्च डालकर और जो पेस्ट बनाए थे उसे डाल देंगे। तीखा अपने अनुसार कम या अधिक कर सकते हैं। अब इसे चला लेंगे। अब इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। जो ये तीखा नहीं होता है कश्मीरी लाल मिर्च, सिर्फ कलर हल्का आता है। और इसे चला लेंगे। अब इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर एक लिए हैं, उसे भी पतले साइज़ में काट लिए हैं और इसे चला लेंगे। अब स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और उसे भी चला लेंगे। अब इसे थोड़ा सा चलाने के बाद अब इसे ढक देंगे। कम से कम तीन से चार बार इसे मसाले को ढकना है। फ्लेम को ढकते वक्त हमेशा लो रखें और मसाले को इसी तरह से भूंज लें। नमक डालने के बाद और ढकने के बाद क्या होता है कि प्याज जो है बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है और धीमी आंच पर मसाले जो हैं बहुत अच्छे से भुंजा जाते हैं। इसी तरह से इसे तीन से चार बार ढक लेना है और इधर ओल भी तैयार हो चुका है, अच्छे से पक चुका है। एक बार इस तरीक़ा से आप बनाएं Oal ki Sabji और बताएं कि आपको कैसा लगा।
आपके बच्चे को बहुत ही पसंद आएगा Oal ki Sabji. जो नहीं खाते हैं बच्चे वो भी बहुत पसंद से ओल के सब्ज़ी खाएँगे। अब मसाले जो हैं अच्छे से भुंजा चुका है। अब इसमें ओल डाल देंगे। ओल को थोड़ा ठंडा होने पर तब डालें, जो थोड़ा हल्का ओल जो है टाइट हो जाएगा, जो मसाले में भूनने में अच्छा से भुंजा पाएगा ओल। यदि ओल अधिक भी पक जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। मसाले आप अच्छे से भून कर और उसमें डालकर और पानी डाल दें तो भी बहुत ही सब्ज़ी टेस्टी बनता है। अब इसमें पानी एक गिलास डाल देंगे। इस सब्ज़ी में मसाले और ओल जो हैं अच्छे से पके हुए हैं, इसलिए इसमें ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। ये मद्रासी ओल है, इसमें खटाई डालने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। वैसे तो इतना ही पानी सही है डालना, एक गिलास। अब निर्भर करता है कि आप कितने सब्ज़ी बना रहे हैं। और इसे ढक देंगे। पानी डालने के बाद इसे बीच में इसे एक बार फिर चला लेंगे। इससे पहले एक बार सब्ज़ी चलाए थे, उसमें गरम मसाला डाले थे जो वीडियो ऑन नहीं कर पाए थे। इसे चलाकर और गैस को ऑफ़ कर देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसे ढककर छोड़ देंगे। ढकने से क्या होता है कि कलर बहुत अच्छा आता है, सब्ज़ी देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब 10 से 15 मिनट हो चुका है, अब इसे दिखा रहे हैं, बहुत ही अच्छा कलर आया है और सब्ज़ी भी बहुत टेस्टी है। इस तरह से सब्ज़ी एक बार बनाएं, खाएं और बताएं कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।